Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम designer blouse बनाएंगे। इसे हम प्रिंसेस कट पर बनाएंगे और 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है हमने 80 सेंटीमीटर और मेन Fabric हमें 1 मीटर लेना है। ऑर्गेन्जा एम्ब्रॉयडरी Fabric लिया है। तो इसकी जो कटिंग है वो पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। इसके जो हुक है वो हमें बैक में रखना है। ब्लाउज़ की टोटल लेंथ हमें साढ़े तेरह इंच की रखनी है और उसमें डेढ़ इंच प्लस कर लेना है मार्जिन का। ये हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग कर रहे हैं। शोल्डर लिया हमने 5.5 इंच, आर्महोल भी हमको 5.5 इंच ही लेना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा 34 का fourth part 8.5 inch. Front part है तो 2.5 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी 28, उसका फोर्थ पार्ट लेना है 7 इंच। 2 इंच लेना है टक्स के लिए और 2.5 इंच लेना है मार्जिन के लिए। साइड से हमें लाइन को ड्रॉ करना है और 1 इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो देखिए गोलाई दी। अब हमें यहाँ पर प्रिंसेस कट की मार्किंग करनी है। तो यहाँ से हम 3.5 इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ से भी 3.75 इंच लिया है। टक्स पॉइंट जो है हमारा वो आएगा 10 इंच पर। अगर आप और भी बड़ा साइज़ बनाते हैं 38 साइज़, तो आपको यहाँ पर 10.5 इंच लेना होगा टक्स का पॉइंट। नेक की और टक्स की जो वीड्थ है वो 2 इंच रखी है और लेंथ में इसको 2 इंच लेकर इस टाइप से शेप दिया। यहाँ से हाफ इंच लेना है और इस टाइप से हमको शेप दे देना है। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया। बैक पार्ट में हमें हुक लगाने, क्लिप लगानी है। तो यहाँ पर पहले हमें हाफ इंच की एक मार्किंग करनी है आई हुक की पट्टी के लिए, ठीक है। अब यहाँ से हम शोल्डर की मार्किंग करेंगे। शोल्डर आएगा 5.5 इंच, आर्म होल हमें 5.5 इंच लेना है। यहाँ पर चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा 8.5 इंच और 2 इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ जो है वो हमें 14.5 इंच की रखनी है और यहाँ से लाइन को ड्रॉ कर देना है। यहाँ पर वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है, 28 का fourth part 7 inch, 2 inch margin का, 1 इंच बैक टक्स के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करेंगे और 1 इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। ये देखिए, तो ये हमारा बैक पार्ट हो गया। इन दोनों पार्ट को कट करना है। कट कर लिया। आप देखिए ये Fabric बचा है तो उसमें हमें फ्रंट की डिज़ाइन, इसमें हम कॉलर लगाएंगे। तो यहाँ से पहले स्ट्रेट Fabric कर देना है।
ये देखिए स्ट्रेट किया। अब इसको इस तरह से ओपन करेंगे और यहाँ पर इसकी जो लेंथ है वो देख लेनी है हमें। तो देखिए हमारी जो टोटल लेंथ वो साढ़े तेरह इंच की रखनी है तो हम यहाँ पर इसे साढ़े सोलह इंच का रख रहे हैं, ठीक है। तो वो आप अपने अकॉर्डिंग देखिएगा कि आपको नीचे की साइड से कितनी इसकी लेंथ बढ़ानी है, जो कि आपको डिज़ाइन में बाद में समझ में आएगा। तो देखिए हमने इसको कट किया, सेम इसी पीस का एक और कट कर लेना है, क्योंकि हमें इसे विड्थ में ज़्यादा चाहिए और इतना फैब्रिक हमारे पास नहीं है। तो हमने इसी के साइज़ का एक और पीस कट किया है। नीचे इतना फैब्रिक जो छो, छोटा है उसमें यहाँ पर हम इसको जॉइंट लगाएंगे। ये देखिए, तो इस टाइप से हमें इसको साइड में रखना है। स्टिच करने के बाद इसकी कटिंग होगी। और अब यहाँ पर हमें मेन फैब्रिक पर इसको कट करना है। तो देखिए जो बंद वाला भाग है वो हमें हमारे साइड पर रखना है और बंद वाले भाग पर हम फ्रंट पार्ट को रख कर कट करेंगे। ये देखिए इस टाइप से। और इसमें डिज़ाइन देखिए कोई देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सभी तरफ फ्लावर और लीव्स बनी हुई हैं, तो इतना हमें देखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका फैब्रिक डिज़ाइन एक ही साइड है तो आपको उसी साइज़ के उसी साइड पर आपको अपना जो ब्लाउज़ है वो कट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रंट और बैक हमने दोनों कट कर लिए हैं। ये देखिए अब स्लीव्स कट करने के लिए बैक आर्मोल को मेज़र करना है, तो हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ा, बाकी जो आर्मोल है वो है हमारा नाइन इंच का। तो अब हम यहाँ पर स्लीव्स कट करेंगे। तो स्लीव्स करने से पहले जो हमारी डिज़ाइन है ना, जो हमने फैब्रिक को अभी कट किया था वो हमें पहले इस पर कट कर लेना है। ये देखिए, तो इसकी जो विड्थ है ना वो ज़्यादा है क्योंकि सेंटर से हम इसको स्टिच करने वाले हैं, इसको जहाँ से जॉइंट कर देंगे तो इतनी विड्थ हमें इसकी नहीं चाहिए होगी। आप चार से या पाँच इंच तक इसकी विड्थ ले सकते हैं। तो देखिए ये पार्ट भी कट हो गया। अभी हम इसमें स्लीव्स कट करेंगे और इसमें हमें कॉलर भी लगानी है। तो यहाँ पर आर्महोल था नाइन इंच, तो नाइन इंच पे मार्किंग की और यहाँ पर इसकी जो लेंथ है वो हम रख रहे हैं इलेवन इंच की। यहाँ से देखिए थ्री पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे और इस पर शेप देना है। इसे हम कट करेंगे। और स्लीव्स जो राउंड है वो है हमारा इलेवन इंच का, उसका हाफ करना है हमें, तो फाइव पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करेंगे और टू इंच ले लेना है हमें मार्जिन के लिए। ये देखिए, तो यहाँ से इसको इस तरीके से रखकर कट कर देना है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए ऑर्गेन्जा Fabric है, अगर आप चाहें ना तो इसमें सेंटून भी लगा सकते हैं, बट मैंने इसमें सेंटून नहीं लगाया है। ठीक है, अगर सेंटून लगाएंगे तो और भी अच्छा दिखेगा ये Fabric. अब इसकी हम stitching करेंगे। तो stitching सबसे पहले हमें फ्रंट पार्ट के प्रिंसेस कट की कर लेनी है। तो मेन Fabric को हमने रॉन्ग साइड पर रखा और उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमको सभी साइड से स्टिच करना है और इसका जो एक्स्ट्रा Fabric है उसको हम कट करेंगे। ये देखिए कट किया, दूसरा पार्ट भी स्टिच कर दिया है। अब यहाँ पर देखिए ये वाला जो पार्ट है इसको भी हमने लाइनिंग और मेन Fabric दोनों को साथ में स्टिच किया है। इस तरीके से फोल्ड करेंगे, इसे पिनअप कर लेना है। इसकी जो विड्थ है वो हम थ्री इंच रखेंगे। थोड़ी सी मैं इसको ब्रॉड रख रही हूँ, अगर आप टू पॉइंट फाइव इंच रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं। इसकी जो लेंथ है वो हमें सेवन इंच तक की रख लेनी है, क्योंकि हाफ इंच तो शोल्डर को स्टिच करने में चला जाएगा, तो सिक्स पॉइंट फाइव इंच ही रहेगा। राउंड नेक देकर इसको कट कर दिया है। साइड से हम इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए स्टिच कर दिया इसको। अब यहाँ पे क्रॉस में पट्टी कट करनी है Lining Fabric की और डबल करते हुए इसको स्टिच कर देना है। ये देखिए पूरे ही नेक पर कट लगाएंगे और एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करेंगे। पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करना है और इसी तरीके से हमारा फ्रंट जो नेक है वो कंप्लीट हो गया है। अब प्रिंसेस कट के पार्ट को स्टिच कर लेना है। दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच किए, नीचे के साइड पट्टी लगानी है। पट्टी की जो विड्थ है वो हमने डेढ़ इंच की रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से करना है। इसको अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए प्रिंसेस कट वाला जो पार्ट है ना, वहाँ पर मैंने आयरन करा है। इस पर आयरन करने से इसमें क्या होता है ना, ब्लाउज़ में फिनिशिंग आ जाती है, बहुत ही अच्छी फिनिशिंग दिखती है। तो इसलिए पहले आप जब भी ब्लाउज़ बनाएं तो साथ में इसको आयरन भी करते जाएं। हाफ इंच हमें आर्म होल को गोलाई देनी है, हाफ इंच की। अब ये जो हमारी फ्रंट वाली डिज़ाइन थी ना, ये वो है। तो सेंटर से हमने इसको जॉइंट कर देना है। नीचे के साइड पर हमने इसमें जॉइंट लगा लिया है। एक स्टिच हम यहाँ पे धार वाली स्टिच लगा देंगे। ये देखिए।
अब देखिए फोल्ड किया। अब नेक के साइड से हमें 1.75 इंच पे मार्किंग करनी है, यानी कि पौने दो इंच पर। ये देखिए पौने दो इंच पे हमने मार्किंग की। अब यहाँ पर इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें यहाँ पर सोलह, साढ़े सोलह इंच तक की रख लेनी है। यहाँ पर हम थ्री इंच पे मार्किंग करेंगे। यहाँ से हमें साढ़े तीन इंच लेना है और इस टाइप से शेप देना है। यहाँ पर इसको इस टाइप से मिलाएंगे। ये देखिए इसका जो शेप है वो इस टाइप से आएगा। तो अभी हमें इसको इस तरह से फोल्ड करना है और इसे कट कर देना है। ये देखिए तो इस टाइप से शेप आ गया इसका। मेन Fabric को राइट साइड पर रखा और उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए स्टिच कर देना है। तो पहले हम इस पर पिनअप करेंगे और साइड से स्टिच करेंगे। साइड का एक्स्ट्रा Fabric कट कर लेना है और यहाँ पर कट लगा देना है। इसको पलटना है। पलटने के बाद इसके जो कॉर्नर है वो अच्छे में अच्छे से निकाल लेना है फिनिशिंग के साथ, क्योंकि उसी का लुक हमारा फ्रंट पार्ट में आने वाला है। ये देखिए एक बार इस पर आयरन कर लेंगे ना तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो एक बार आयरन कर लेना है। आयरन कर लिया। अब नीचे के साइड हमें लटकन वाली लेस लगानी है। तो जहाँ से हम इसे लगाना स्टार्ट कर रहे हैं ना वहाँ पे हमें थोड़ा सा फोल्ड करते हुए लगा लेना है, ताकि जो हमारी लेस है ना वो बाहर की साइड ना दिखे, क्योंकि वो साइड से अगर कटी हुई दिखेगी तो वो अच्छी नहीं दिखेगी, इसलिए हमें साइड से इसको फोल्ड करते हुए लगाना है। तो जब आप इसे फोल्ड करेंगे तो अंदर की साइड ही फोल्ड करिएगा, यानी कि ये जो हमारी पट्टी है ना उसके अंदर की साइड फोल्ड करना है। और यहाँ पर अगर आप लटकन या कोड़ी वाली लेस लगाएंगे तो वो ज़्यादा बेटर दिखेगी। कॉर्नर पर हमने एक कट लगा दिया है तो इसमें फिनिशिंग आ गई है। अब यहाँ पर हमने पिंक कलर की लेस यूज़ करनी है और इसे पूरे ही साइड पर लगा देना है। ये देखिए इस टाइप से हमने इसको लगाया है। साइड से एक स्टिच और करेंगे इस पर।
तो देखिए अब हमारा ये वाला पार्ट तो कंप्लीट हो गया है और अब हमें इसके कॉलर को स्टिच करना है। नेक की जो वेट है वो हम थ्री इंच की रखेंगे और इसकी जो लेंथ है वो हम टेन इंच की रख रहे हैं। यहाँ पर हमें शेप दे देना है तो नॉर्मली हमने यहाँ पर इस टाइप से शेप दिया और इसको स्टिच करेंगे मेन Fabric के साथ। तो मेन Fabric को राइट साइड पर रखना है और उसके ऊपर रखेंगे हम Lining Fabric और इसे स्टिच करेंगे। कट लगाना है, एक स्टिच Lining Fabric के ऊपर से करना है, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। बाकी साइड से भी स्टिच करके इसका एक्स्ट्रा Fabric कट कर देना है। ये देखिए तो हमने इसको स्टिच किया। बैक टक्स लगाएंगे जिसकी लेंथ हम फोर इंच रखेंगे और ये जो टक्स लगाते हैं वो हमें यहाँ पर हमारी जो शोल्डर होता है उसका सेंटर लेना होता है और फिर हम इसको टक्स लगाते हैं। अब यहाँ पे हुकी पट्टी को डबल करते हुए स्टिच कर लेना है। ऊपर के साइड से फोल्ड करेंगे क्योंकि ऊपर का नेक हमारा कंप्लीट हो गया है। एक बार और फोल्ड करते हुए स्टिच कर दिया है। हुकी पट्टी कंप्लीट हो गई। आई की पट्टी को वेट में हमने थ्री इंच रखा है। ऊपर से भी इसको स्टिच कर देना है, साइड से भी स्टिच कर देना है इसको फोल्ड करते हुए। ये देखिए इस टाइप से नीचे के साइड पट्टी भी लगाकर कंप्लीट कर ली है। अब इसको देखिए यहाँ पर हमने जो हमारा ब्लाउज़ है उसका सेंटर पर एक मार्किंग कर ली है और इस तरीके से इसको सेंटर पर रखना है। जो डिज़ाइन का पूरा कॉर्नर है साइड वाला उसको बिल्कुल हमारे ब्लाउज़ के बराबर का रखना है और साइड से स्टिच कर देना है। तो देखिए जो हमारी हमने जॉइंट लगाया था वही हमारा इसका सेंटर है। तो सेंटर के ऊपर सेंटर रखकर स्टिच कर देना है, जिससे कि क्या होगा ना कि हमारे जो दोनों नेक का जो स्पेस है सेंटर का वो बराबर आ जाएगा। ये देखिए सेम इसी तरीके से दूसरे साइड से भी स्टिच करेंगे। तो देखिए इसको हमने स्टिच कर दिया है। ये देखिए पैड रखने पर ये इस टाइप से शेप आ जाएगा इसका प्रॉपर। अब हमें यहाँ पर इसको जो हमारी कॉलर है वो लगानी है। तो कॉलर की जो लेंथ है, नॉर्मली कॉलर हम फिफ्टीन इंच की रखते हैं, हमने इसको सिक्सटीन इंच रखा है। तो चारों साइड से हमें इसको फोल्ड कर लेना है।
ये देखिए, इस साइड से भी फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो इसकी जो वेट रखी थी ना, वो हमने यहाँ पर रखी थी फोर इंच की, ठीक है। फोर इंच पर दोनों साइड को फोल्ड किया और इस टाइप से ये डेढ़ इंच के करीब ये बची हुई है जो हमारी सॉरी कॉलर है जो, तो डेढ़ इंच की है। अब इसको सेंटर पर हम इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए, तो यहाँ पर इसके सेंटर और हमारी जो डिज़ाइन है उसका सेंटर लेना है और इस टाइप से स्टिच कर देना है। इसके ऊपर लगा लेनी है हमें लेस। तो देखिए, हमने सारे ही नेक पर लेस नहीं लगाई क्योंकि हमें ये फ्रंट वाले कॉलर वाले पार्ट को ही हाईलाइट करना था, तो इसलिए हमने यहाँ पर लेस लगाई। अगर आप चाहें तो पूरे नेक पर भी आप लेस को लगा सकते हैं। साइड से फोल्ड करना है, एक बार और स्टिच करेंगे साइड से, तो कॉलर भी हमारी कंप्लीट हो गई है। कॉलर में आई हुक लगा लेना है। अब हमें यहाँ पे शोल्डर को स्टिच करना है। एक स्टिच हम बैक साइड पर करेंगे और शोल्डर हमारे थोड़े से छोटे बड़े हो रहे हैं तो उनको हमें बराबर कर देना है। अब हमें यहाँ पर स्लीव्स को ज्वाइन करना है, तो स्लीव्स में हमने नीचे के साइड पर लेस लगा ली है और सेंटर पर इस तरीके से रखते हुए इसको स्टिच करना है। दूसरे साइड से भी स्लीव्स को स्टिच करेंगे। दोनों स्लीव्स इसी टाइप से स्टिच करनी है। ये देखिए, अब एक स्टिच इसके ऊपर से कर लेनी है ताकि जो ये ऑर्गेन्जा फैब्रिक है तो वो बाहर के साइड दिख रहा है तो वो अच्छा नहीं दिख रहा है, इसलिए हम इसको तरह से आ, इसको स्टिच कर देंगे ऊपर से, तो जिसका stitching वाला फैब्रिक है वो दिखेगा नहीं बाहर के साइड। अब सेंटर पर पिनअप करते हुए साइड से इसको स्टिच करना है और साइड का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट कर देंगे। एक पेयर मार्जिन का लेकर हमें स्टिच करना है। ये देखिए, स्टिच कर दिया हमने इसको। सेंटर से चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है 8.5 इंच पर। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है सेवन इंच। इसी तरीके से दूसरे साइड पर भी मार्किंग करेंगे। स्लीव्स राउंड का हाफ लेना है हमको 5.5 इंच और इन तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें फिटिंग लगानी है।
फ्रेंड्स, designer blouse बनकर कंप्लीट हो गया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.